Hi everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning के टेन थर्टी का टाइम हो रहा था, बेटू का जस्ट ब्रेक हुआ था, अभी ऑनलाइन क्लास चल रही थी ना तो उसका ब्रेक हुआ था। जब ब्रेक हुआ तो मनीष ने बोला कि एक कप चाय बना दो, और पता नहीं वॉइस ओवर करते हुए वाइब्रेट कहाँ से हो रहा है पूरा घर। I think बाहर कुछ सॉन्ग्स वगैरह किसी ने ज़्यादा फास्ट प्ले कर दिए हैं जिसकी वजह से पूरे घर में वाइब्रेशन सी हो रही है। तो बेटू का यहाँ पे ब्रेक हुआ था, मनीष ने बोली थी टी बना दो, तो यहाँ पे मैं उनके लिए टी बना रही थी। मॉर्निंग में मैंने सब्जी बना करके रख दी थी और यहाँ पे ब्रेक हुआ था तो मैं टी बनाने के लिए आई थी। वैसे तो मॉर्निंग टी बेड टी जो थी वो ले चुके थे, बट होता है ना कि बीच में जब जो, जो टी लवर होते हैं अगर उनको थोड़ा सा गैप मिले ना तो उनको बार बार टी चाहिए होती है, तो एक बार और उनको उस टाइम पे टी चाहिए थी <clears throat> तो मैंने दोबारा बना दी थी। मैंने बोला था खाना बना देती हूँ, पाँच मिनट लगेंगे क्योंकि सब्जी वब्जी सब रेडी ही था। तो मैंने बोला आटा लगा के फटाफट आपको दो रोटी बना करके दे देती हूँ, बट उन्होंने बोला नहीं पहले मुझे चाय बना करके दो। तो अदरक वाली चाय बनाई थी। थोड़ा सा उनको सर भी भारी भारी सा लगता है ना आजकल, जैसे थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी, तो उन्होंने बोला नहीं मेरे को एक बार जिंजर टी बना करके दे दो। तो इलायची वगैरह डाल के मैंने अच्छी सी टी बनाने की कोशिश करी थी, मतलब अपनी साइड से तो मैं अच्छी बनाने की कोशिश करूँगी ना। तो वहाँ पे फिर टी बनने के लिए मैंने रख दी थी और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने आटा रख दिया था। और मेरे को ना बड़ी डिस्टर्बेंस ही हो रही है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़ोर ज़ोर से वाइब्रेशन हो रही है, पता नहीं वॉइस ओवर करते हुए भी आवाज़ पता चल रही है या नहीं चल रही, वो जब मैं सुनूंगी तो तब मुझे पता चलेगा, बट अभी बहुत तेज़ से पूरे घर में वाइब्रेशन सी फील हो रही है। <clears throat> तो यहाँ पे आटा वाटा मैंने लगा दिया था और साथ के साथ मेरी टी भी बन गई थी। ट्वेंटी मिनट का ब्रेक होता है, टेन थर्टी से टेन फिफ्टी फिफ्टी तक ब्रेक चलता है, तो ट्वेंटी मिनट का ब्रेक होता है। बच्चों को जो भी खाना पीना हो हल्का फुल्का या जो भी काम करना हो कर सकते हैं। वैसे तो ऐसा नहीं है कि ऑपरेट सब कुछ खुद से कर लेती है, काम वाम जैसे चलता है तो कई बार फ़ोन ऑपरेट करना होता है वो भी अनम्यूट म्यूट वो सब कर लेती है, बट थोड़ा सा ना साथ में देखना मुझे पड़ता है। जैसे कोई स्लाइड होती है वो बैक हो जाती है या फिर कुछ इधर उधर हो जाता है, तो फिर मेरे को बार बार थोड़ा सा बीच बीच में चक्कर लगाने पड़ते हैं। और vlog मैं कर नहीं सकती हूँ क्योंकि फ़ोन मेरा चल होता है बेटू के पास। तो उसके बाद फिर फोर्टी मिनट की क्लास और रह जाती है क्योंकि टेन फिफ्टी पे फिर क्लास रीस्टार्ट होती है और इलेवन थर्टी तक चलती है, तो फोर्टी मिनट्स की और रह जाती है। उसके बाद फिर क्लास ओवर हो गई थी, तो यहाँ पे फिर हम आए थे, मतलब क्लास से फ्री होकर के आई थी मैं यहाँ पे फिर अपना ब्रेकफास्ट वगैरह बनाने के लिए, ब्रंच बनाने के लिए। तो बेटू भी आ गई थी मेरे साथ, उसका ना मन नहीं लगता है, वो सारा दिन मेरे साथ साथ उसको रहना अच्छा लगता है। मतलब जब भी फ्री होती है ना, मैं आगे वाले रूम में होती हूँ तो वो भी आ जाती है, चाहे जितनी भी ठंड हो, चाहे रात के ग्यारह साढ़े ग्यारह भी बज रहे हो ना ठंड में, मैं बोलूँगी, जैसे कई बार लेट हो जाता है, वैसे तो इतना लेट कभी होता नहीं है, अगर बाई चांस हो भी जाए ना ठंड में तो उसको ये है कि वो साथ ही रहेगी। मैं बोलूँगी ना कि आप अंदर जा कर के बैठ जाओ क्विल्ट वगैरह में, ठंड लग जाएगी आपको, नहीं, वो जैसे कैसे कोई ना कोई बहाना करके आएगी मेरे पास। और आज मॉर्निंग में मैंने बनाई थी मटर पनीर, जो कि मेरे को बहुत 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 ही ज़्यादा पसंद है।
और साथ में था गाजर का अचार। अभी ना अभी अभी जस्ट एक परसों ही डाला था मैंने, तो अभी थोड़ा सा ना बनने में अचार टाइम लेता है, अभी थोड़ा सा कच्चा था। और उसके पहले तो मैंने जो मॉर्निंग में vlog स्टार्ट करा था वो नॉर्मल dailyvlog था, बट उसके बाद फिर मेरा यहाँ पे मूड चेंज हो गया था, तो मैंने सोचा कि मैं forty five minute kitchencleaning होता है ना वो वाला vlog करती हूँ आज। तो यहाँ पे किचन इस तरह से खाने के बाद जो होती है वो मतलब हो जाती है, जैसे आटा वगैरह रोटी वगैरह हम बनाते हैं तो वो सूखा आटा रह जाता है ना चकले के आसपास, तो फिर वो ना मैंने क्लीन नहीं कर करा था क्योंकि फिर मेरा मूड चेंज हो गया था। जस्ट मैं खाना बना करके हटी थी ना, खाते खाते ही मेरे मन में आया कि आज ना मैं ये वाला करती हूँ, क्योंकि पहले भी मैंने kitchencleaning vlog जो है वो शेयर करे हैं ना, बट उसमें ये टाइमिंग वाला नहीं करा मैंने। तो वैसे तो ये फोर्टी फाइव मिनट्स वाला जो फोर्टी फाइव बोल सकते हो या थर्टी मिनट्स बोल सकते हो, जो kitchencleaning होती है उसमें उतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मेनली जो भी टाइम लगता है वो बर्तन वगैरह क्लीन करने में लगता है। तो यहाँ पे जैसे रोटी बना करके गई थी जिस तरह से फैली हुई थी ना, फिर मैंने एज it is छोड़ दी थी, बस चकला बेलन था ना वो मैंने हटा दिया था। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे <clears throat> जो कुक टॉप होता है उसको अच्छे से मैंने यहाँ पे सोप लगा करके क्लीन कर लिया था, क्योंकि जब भी मैं इस तरह से वीकली या फिर ट्वाइस अ वीक करती हूँ तो मैं अच्छे से सोप वगैरह लगा करके कुक टॉप को क्लीन करती हूँ, क्योंकि हम चूल्हे पे बहुत सारी तरह की ऑयली चीज़ें और मतलब सारा दिन खाने पीने की चीज़ें बनती है, अगर हम इसको टाइम टू टाइम क्लीन ना करें ना तो इसमें ना बहुत ग्रीस सी हो जाती है। जैसे इसके बर्नर्स वगैरह होते हैं, ये इसके बटन्स वगैरह हैं ना, जिससे हम मतलब फ्लेम को ऑफ और ऑन करते हैं या मीडियम और मतलब ये वाले बटन आप I think समझ के हो गए, ये ब्लैक ब्लैक जो दिख रहे हैं, तो ये इसके अराउंड ना बहुत सारी ग्रीस ग्रीस सी इकट्ठी हो जाती है। तो जो भी जहाँ पे भी ऑयली चीज़ का काम होता है वहाँ उसको हम टाइम टू टाइम क्लीन रखते हैं ना, तो वो चीज़ बहुत अच्छे से क्लीन रहती है। अदरवाइज़ वहाँ पे ना धीरे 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 ग्रीस इकट्ठी होने लगती है और फिर वो एक टाइम के बाद बिल्कुल ख़राब सी हो जाती है। जैसे टाइल्स वगैरह पे भी जब हम कुकिंग करते हैं तो छींटे वगैरह ऑयल के उड़ करके जाते हैं <clears throat> तो उसे भी हमें टाइम टू टाइम जो होता है वो क्लीन रखना चाहिए। तो वीक में एक से दो बार तो मैं अच्छे से कुक टॉप को क्लीन करती हूँ। अभी विंटर में थोड़ा सा कम ही मतलब एक बार हो जाता होगा, लेकिन जैसे समर्स होती हैं ना तो मैं बहुत रेगुलर बेसिस पे क्लीनिंग वगैरह का काम जो होता है वो ज़्यादा ज़्यादा करती रहती हूँ, क्योंकि पानी में भी उतनी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इनफैक्ट अच्छा ही लगता है पानी का काम गर्मी में। बट अभी थोड़ा ठंड की वजह से थोड़ा कम करती हूँ, मतलब थोड़ा सा कम हो जाता है। जहाँ हफ्ते में दो बार होता था तो वहाँ आजकल हफ्ते में एक ही बार हो पा रहा है। तो इस तरह से मैं पहले सोप से अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, उसके बाद ये वाला जो स्कॉच ब्राइट के ये पैड आते हैं ना, क्या बोलते हैं इसको, स्पॉन्ज बोलते हैं, तो ये वाले पैड मैंने यूज़ करे हुए थे, मतलब काफ़ी अच्छे हैं। ये वाला मैं लेकर के आई थी, तीन का सेट था, तो अच्छे चल जाते हैं। मेरे को काफ़ी टाइम हो गया ये लिए हुए, एक पैड भी काफ़ी लॉन्ग टर्म तक चल जाता है।
तो इससे पहले मैं सोप को अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, जितनी भी लेयर होती है ना सोप की वो हट जाती है। फिर इसको एक बार वॉश कर लेती हूँ, जैसे सोप हटाया फिर उसको वॉश कर लिया, फिर गीले पानी वाला जो था उससे और हटा लिया, मतलब दो बार ना फिर मैं उसको ऐसे क्लीन कर करके और अच्छे से हटा लेती हूँ। फिर उसके बाद जो थर्ड टाइम होता है ना, फिर उसमें मैं एक मग पानी का भर के मैंने इसमें डाल दिया था, क्योंकि मेरे को ना मतलब सोप से क्लीन करने के बाद ना मेरे को ऐसा लगता है कि जो स्टील के बर्तन, जैसे अगर हम बर्तनों को भी वॉश करते हैं, अगर हम अच्छे से उसमें हाथ ना मारें पानी का, तो फिर एक वाइट कास्ट सा नहीं रहता स्टील के बर्तनों में। तो वैसे ही हमारा जो ये कुकटॉप है ये भी स्टील का है, अगर इसको अच्छे से हम पानी से हाथ डाल के मेरे को क्लीन ना करो ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि इसमें सोप की ना कुछ लेयर सी दिख रही है। तो इसलिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल लेती हूँ। पहले तो अच्छे से सारा सोप मैंने हटा लिया था <clears throat> एक बार मैंने खाली सोप सोप हटाया, उसके बाद फिर मैंने उसको स्पॉन्ज को गीला करके फिर एक बार और लेयर हटाई। फिर सेकेंड टाइम फिर मैंने उसको वॉश करा, फिर दोबारा से गीले पानी वाला जो था उससे उसकी दोबारा लेयर हटाई। फिर थर्ड टाइम में मैंने दो मग पानी के भरे थे, पहले एक मग में अच्छे से कर लिया, फिर उसको हटाया, क्लीन करा वाटर को सारा। जो ये पैड है ना स्पॉन्ज, ये काफ़ी अच्छे से वाटर को ना एब्जॉर्ब कर लेता है। जैसे माइक्रोफाइबर वाला क्लोथ है ना जो एक बार में बहुत सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है, तो उसी तरह से ना ये भी स्पॉन्ज जो है वो काफ़ी सारा वाटर एब्जॉर्ब कर लेता है। तो वाटर को एब्जॉर्ब करता रहता है। साथ में ना मैं स्लैब पे रख देती हूँ इसको, जो काउंटर टॉप है उसके ऊपर रख देती हूँ, ताकि जो पानी है वो बिल्कुल भी नीचे ना जाए, नहीं तो पूरे किचन में ना फिर कीचड़ कीचड़ सा हो जाता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी मैं साथ के साथ उस पर डालती जाती हूँ और साथ के साथ ना स्पॉन्ज से निकाल करके स्क्वीज़ करती जाती हूँ सिंक में, ताकि नीचे ना जाए, नहीं तो फिर नीचे भी पूरा कीचड़ कीचड़ हो जाता है और नीचे भी थोड़ा सामान वगैरह रखा होता है ना, तो फिर वो भी सारा ख़राब होने का, अगर किसी भी सूखे सामान में थोड़ा भी पानी चला जाए तो फिर वो दिक्कत हो सकती है। तो साथ के साथ मैं उसको वाइप करती रहती हूँ। तो इससे ना कुकटॉप जो होता है वो काफ़ी अच्छे से चमक जाता है। और मेनली जो ये सब काम करने में इतना टाइम नहीं लगता, इसमें तो मुश्किल से टेन मिनट्स लगते होंगे। बाकी जो फोर्टी फाइव या थर्टी मिनट्स जो भी चैलेंज हम लेकर के चलते हैं, तो वो मेन यहाँ पे चैलेंज आता है जो कि बर्तनों पे। अगर बर्तन ज़्यादा होंगे तो उस दिन थर्टी मिनट्स kitchencleaning बोल सकते हो, और अगर बर्तन थोड़े से ज़्यादा होंगे तो फोर्टी फाइव या सिक्सटी भी हो सकता है। तो आज थोड़े से बर्तन ज़्यादा हो गए थे, क्योंकि जैसे होता है ना रात की कुछ सब्ज़ी वगैरह बची हुई है तो हमने किसी डोंगे में रख दी, फिर वो चीज़ यूज़ हो गई, या आटा वगैरह भी सब्ज़ी वगैरह तो वैसे मॉर्निंग में मैं रात की कभी भी यूज़ नहीं करती। आटा भी मैं बहुत कम ही कभी रहा होगा जो मैंने यूज़ करा हो, अदरवाइज़ मैं आटा वगैरह भी यूज़ करती नहीं हूँ। बट एक आइडिया दे रही हूँ, जैसे कुछ लोग सब्ज़ी वगैरह भी कट करके रखते हैं, तो जो फ्रिज के बर्तन हो जाते हैं ना काफ़ी बार वो निकल जाते हैं, जैसे दूध वगैरह के बर्तन निकल जाते हैं। तो मेनली जो टाइम होता है ना वो बर्तन क्लीन करने में ही मुझे लगता है। बाकी ये स्लैब कुकटॉप वगैरह में ज़्यादा टाइम लगता नहीं है। और यहाँ पे उसके बाद एंट्री होती है मेरे शैतान बच्चे की, इतना मतलब <laughs> जाने का नाम नहीं ले रही थी। मैंने इसको बोला बेटू चले जाओ थोड़ी देर के लिए, मैं अभी आ रही हूँ। तो इसने ऐसा आतंक मचाया <laughs> कि पूछा मत, यहाँ लगी हुई लगी हुई लगी हुई। <clears throat> Actually Manish को मैंने बोला था इसको लेकर के धूप में चले जाओ, तो उनको ना काम था कुछ, उनका आज मतलब कुछ टैक्स फ़ाइल वगैरह कर रहे थे, तो उन्होंने बोला नहीं अभी मैं बिज़ी हूँ, मैं अभी ध्यान नहीं रख सकता। तो ये मेरे साथ ही खड़ी रही खड़ी रही यहाँ पे, जब तक मैं कैमरा यहाँ पे ऑफ़ नहीं करूँगी ना वो मेरे साथ लगी रहेगी। मैं इसको काम के लिए बाहर भी भेज रही थी, तो ये फटाफट करके आ गई और दोबारा से मेरे साथ किचन में ये स्टार्ट हो गई और अपने अपने आप को देखे जा रही थी, लगे जा रही थी, उसको बहुत मज़ा आ रहा था। मतलब ये टाइम ना वो बहुत इंजॉय कर रही थी। जितनी देर जैसे कुछ बच्चे कैमरा शाय होते हैं ना, लेकिन ये तो कैमरा के सामने बहुत इंजॉय करती है। इनफैक्ट अलग अलग फेस बनाएगी, एक्टिंग करेगी और डांस वांस कुछ भी करा लो, कैमरा शाय बिल्कुल भी नहीं है। ये देखो <laughs> इसकी मस्ती नॉन स्टॉप जारी है। और उसके साथ साथ फिर यहाँ पे मेरे बर्तन वगैरह भी मैंने क्लीन कर दिए थे। बर्तन जो थे वो काफ़ी सारे हो गए थे। जैसे वो मेनली मेरे को जो टाइम वो लगता है ना वो बर्तन वगैरह क्लीन करने में लगता है। और ये देखो यहाँ पे फिर मैंने इसको नीचे उतारा अच्छे से ना। जब भी मैं ये वीकली या फिर ट्वाइस अ वीक जब भी क्लीन करती हूँ तो मैं सारी चीज़ें, जैसे आरओ का ये प्री फ़िल्टर वगैरह लगा हुआ था, ये भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था, स्लैब वगैरह, और यहाँ पे ये सारे स्पून्स वगैरह की जो भी ये सामने सामान लगा हुआ है ये सब भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था। टाइल्स वगैरह पे मैं अच्छे से कपड़ा लगा देती हूँ ताकि सारी चीज़ें ना एकदम से क्लीन हो जाए। साथ के साथ क्लीन होता रहता है ना तो काम बहुत ज़्यादा इकट्ठा नहीं होता। वही अगर मैं एक महीने में एक बार करूँगी तो वही जो मेरे को 30 मिनट्स लगने वाले हैं ना, तो मेरे को मोर देन 2 आवर्स लग जाएंगे फिर मेरे को क्लीन करने में। और अगर हम रेगुलर बेसिस पे कोई काम करते रहते हैं तो वही टाइम, मतलब वही काम हमें करने में हाफ से भी हाफ टाइम लगता है। तो इसलिए मैं साथ के साथ करती रहती हूँ। और ये मतलब उसके बाद ना कुक टॉप को मैंने उठा करके रखा था ताकि जो उसका पानी वानी है वो वाइप हो जाए, और उसके बाद फिर माइक्रोफाइबर वाले क्लोथ से मैंने इसको क्लीन कर दिया। और ये देखो बिल्कुल भी मतलब मिरर फिनिश आ जाती है कुक टॉप को इस तरह से, जैसे मैं उठा करके रखती हूँ ना बिल्कुल चकाचक क्लीन हो जाता है। मतलब पता नहीं कैमरे में उतने अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, बट हाँ इस तरह से करती हूँ ना तो बिल्कुल भी पानी का इसमें कोई भी स्टेन नहीं होता और बिल्कुल कुक टॉप जो होता है वो बिल्कुल न्यू सा लगने लगता है। और बस यही था आज का मेरा vlog. I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो इसको like share and subscribe ज़रूर करना। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में। Till then take care friends, bye bye.